पहला महा उपाय क्या है ये आपको बताती हूँ। सवाल ये है कि क्या घर में कला होती है? कल नागपंचमी का खास उपाय नोट कीजिए। शिवजी और नाग देवता की प्रतिमा को दूध से स्नान कराने से कलह से छुटकारा मिलता है। आइए जानते हैं आज का दूसरा महा उपाय। क्या बिजनेस में बरकत नहीं हो रही? नागपंचमी के दिन को पूरी तरह से यूटिलाइज कीजिए। कल आपको ये उपाय करना है। नागपंचमी के दिन यानी कि कल दुकान या फैक्ट्री में नाग नागिन की प्रतिमा स्थापित करें और फिर उसे मंदिर में अगले दिन चढ़ा आइए। चलिए जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय। क्या दुश्मनों से नुकसान का खतरा आपको सता रहा है? ऐसे में नागपंचमी के दिन जरूर उपाय करें। नहाने के बाद आपको नए कपड़े धारण करने हैं। किसी पावन नदी के तट पर जाकर पहले अपने इष्ट देव को याद करना है, फिर भगवान को और बाकी देवी देवताओं का ध्यान करना है। इसके बाद आपको अपनी इच्छा के अनुसार चांदी के नाग नागिन बनवाकर पवित्र नदी में बहा देने। आप इतने छोटे-छोटे भी बहा सकते हैं। Problem solve. जानते हैं आज का चौथा महा उपाय क्या है? क्या एक साथ कई परेशानियों ने आपको घेर लिया है? ऐसे में कल नागपंचमी पर उपाय करें। नजदीक के शिव मंदिर में जाकर ओम कुरुकुल्य हूँ फट स्वाहा का जाप करें और नाग देवता से प्रार्थना करें। देखिए आपकी परेशानी झट से गायब होगी। आइए जानते हैं आज का पांचवा महा उपाय। क्या कोई काम लंबे समय से अटका हुआ है? आपको नागपंचमी पर सोमवार पर ये उपाय करने हैं। करना क्या है? पास के शिव मंदिर में जाकर गंगा जल से शिव जी का अभिषेक करना है और फिर आपको प्रार्थना करनी है। छोटी सी पर्ची लिखकर अपनी प्रार्थना, अपनी मनोकामना की शिव जी के चरणों में डाल दीजिए। आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी।